हे एवरीवन, मैं हूं प्रति और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Trance Tarot 369 में। सो गाइज, आज एक बार हम फिर से देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आपके जो पर्सन है वो आखिर इस रिलेशनशिप से क्या चाहते हैं, क्या सोच रहे हैं, करंटली किस सिचुएशन में है। ओके, ऑलराइट। सो गाइज, हमेशा की तरह टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग होने वाली है। आ, सारे साइंस और सारे एलिमेंट्स के लिए होने वाली है। So please take it how it resonates. Okay, so reading में चाहे जो भी निकल कर आए गाइज, आपने खुश रहना है, ऑल राइट, और सिर्फ खुश रहना है, हमको दुखी नहीं होना है। जो भी मेरे ट्रांस फैमिली के मेंबर्स हैं और जो न्यू व्यूअर्स हैं, जो अगर आप मेरी चैनल को विज़िट करें हैं, मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको दुखी नहीं रहना है, चाहे सर्कमस्टांसेस कुछ भी हो ज़िंदगी में। और एक फ़ाइटर की तरह हमको हमेशा खुश होकर स्ट्रेंथ के साथ अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना है। Okay, alright, okay, so universe please divinely guide करें और बताएं कि मेरे जो व्यूअर्स के पार्टनर हैं करंटली वो किस सिचुएशन में हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, इस रिश्ते के बारे में क्या सोच रहे हैं। आज का सब कुछ देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। Cancer, Pisces, Scorpio, Queen of Cups. Okay, alright, Four of Cups, Cancer, Pisces, Scorpio. Okay, okay, Gemini, Libra, Aquarius, ठीक है। Five of Swords upright, Four of Cups in reverse. Alright, ठीक है। ये बहुत सारे कार्ड्स आ गए हैं गाइस, इसलिए इनको हम नहीं लेंगे। ओके जी, ठीक है। Eight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn and we Wheel of Fortune we have in reverse. Okay, ठीक है। यूनिवर्स कुछ और कार्ड्स दे दीजिए please for better understanding. Guys देखिए, THIRDPARTY की रीडिंग निकल कर आ गई है, ये तो मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पर काफ़ी लोगों के लिए। ओके, आपके पार्टनर जो हैं THIRDPARTY का जो बैगेज है उससे कहीं ना कहीं मुझे यहाँ थोड़े हुए बाहर नज़र आते हैं। देखते हैं आगे और क्या होता है। यूनिवर्स प्लीज़ दो कार्ड्स और दे दीजिए। So guys, Gemini, Libra, Aquarius, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sag, Five of wands यहाँ पर हमारे पास रिवर्स में है guys. Seven of wands upright and king of pentacles in reverse. Okay, we have the high priestess upright. Okay guys, देखिए हमने ये रीडिंग तो आपके पर्सन की CRURRENT FEELINGS के लिए निकाले हैं, लेकिन यहाँ पर जो है THIRDPARTY भी आ, आ चुकी हैं, तो ये THIRDPARTY की रीडिंग मुझे ज़्यादा नज़र आती है बजाय CURRENT FEELING के। तो CURRENT FEELINGS में गाइज यहाँ पर देखिए आपके जो पर्सन है बहुत ज़्यादा अनलव्ड फील कर रहे थे अब तक। इनको ऐसा लग रहा था कि इनकी लाइफ में जो है प्यार नहीं है, सुकून नहीं है, चैन नहीं इनको मिल रहा था, समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें क्या ना करें। अपने ही विचारों के उधड़-बुन में ये लगे हुए थे, निकल नहीं पा रहे थे। लेकिन अब जो है इनको ऐसा लग रहा है कि ये थोड़ी सी इनको अपने दिल में, दिमाग में क्लैरिटी मिली है और जहाँ भी जिस भी सिचुएशन में है उस सिचुएशन को ये यहाँ पर एंड करना चाहते हैं गाइज। ये जिस भी सिचुएशन में है उस सिचुएशन को एंड करना चाहते हैं। कुछ है इनकी ज़िंदगी में जो ये ख़त्म होने वाला है, ये इनका कार्मिक साइकिल भी हो सकता है जो ख़त्म होने वाला है गाइज। ओके, सो कुछ तो यहाँ पर है जो यहाँ पर कि ख़त्म होने वाला है। ओके सो गाइज, ओके ठीक है गाइज देखिए आजकल जैसे कि हम लोग डेली हेल्थ के बारे में बात करते हैं, तो इसके पहले कि हम इस रीडिंग को आगे लेकर जाएं, मैं यहाँ पर कुछ हेल्थ पर से आपको कुछ बताना चाहती हूँ। यहाँ पर आप में से कई लोगों के जो PARTNER हैं यहाँ पर मुझे थोड़ा लिवर की प्रॉब्लम में दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि लिवर से रिलेटेड यहाँ पर आ, किसी को कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। ये कोई भी हो सकता है, आपके PARTNER हो सकते हैं, आप हो सकते हैं, THIRDPARTY हो सकते हैं, ये कोई भी हो सकता है जिनको लिवर से रिलेटेड यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम होते हुए दिखता है गाइज। यहाँ पर ऐसा भी लगता है कि आम, इनके बॉडी में जो है टॉक-, टॉक्सिक बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, इनको जो है टॉक्सिन्स रिलीज़ करना चाहिए यहाँ पर। आ, इस तरह का फीलिंग यहाँ पर मिलता है। तो इनको थोड़ा पानी पीना चाहिए, टॉ-, टॉक्सिक्स जो है वो रिलीज़ होना चाहिए। यहाँ पे टॉक्सिक बिल्टअप होते हुए यहाँ पर मुझे दिखाई देते हैं। ओके सो गाइस देखिए यहाँ पर मुझे लिवर का प्रॉब्लम होते हुए दिखाई देता है। सो ये कोई भी हो सकते हैं, आपके PARTNER हो सकते हैं, आप हो सकते हैं, THIRDPARTY हो सकता है। यहाँ पर स्किन इरप्शंस भी मुझे दिखाई देते हैं।
जो लिवर की प्रॉब्लम होती है उससे कई बार स्किन पे रैशेज़ होने लगते हैं। तो लोगों को लगता है कि ये स्किन का प्रॉब्लम है, लेकिन एक्चुअल जो उसका ओरिजिन होता है वो लिवर से होता है। सो, यहाँ पर गाइज़ ये एक थोड़ी मेजर प्रॉब्लम है जो मुझे होते हुए दिखाई दे रही है। प्लीज़ अगर इस तरह के कुछ भी सिम्टम्स आपको या आपके पार्टनर को अगर आप उनसे कांटेक्ट में हैं, लेस कांटेक्ट में हैं, या कहीं से अगर आपको पता चलता है कि इस तरह का कुछ उनके साथ हो रहा है, तो प्लीज़ उन्हें बताइए कि एक बार डॉक्टर को विज़िट ज़रूर करें अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है। स्किन एरप्शंस हो रहे हैं तो प्लीज़ जाकर एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। गाइज़ यहाँ पर आई एलर्जी का भी मुझे आ, थोड़ा सिम्टम मिल रहा है। किसी किसी को यहाँ पर आँखों में कुछ एलर्जीज़ हो सकती हैं, तो गाइज़ थोड़ा ध्यान रखिए अपनी सेहत का, अपनी आईसाइट का थोड़ा ध्यान रखिए और थोड़ा हाइजीन से रहिए आँखों के पर्सपेक्टिव में मैं ये कह रही हूँ गाइज़। ओके, अगर आँखों में कुछ ज़्यादा ईचिंग हो रही है, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, कुछ स्वेलिंग लग रही है आपको, या फिर किसी तरह का कुछ दर्द महसूस कर रहे हैं आँखों में या आँखों के आसपास के एरिया में, तो प्लीज़ एक बार जाकर डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लीजिए। ओके, ऑलराइट, तो चलिए गाइस रीडिंग में आगे बढ़ते हैं। सो, यहाँ पर आपके पार्टनर गाइस बहुत ही अनलाउड फील कर रहे थे रिसेंट पास्ट में, तो अभी जो है वो थोड़ा उस फीलिंग से बाहर आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा रिग्रेट की फीलिंग में थे, इनको ऐसे लग रहा था कि इन्होंने अपना प्यार खो दिया है, लेकिन और अपने ही उधड़बुन में थे, लेकिन अभी जो है यहाँ पर ये मुझे इन चीज़ों से बाहर निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये किसी को पीछे छोड़ आए थे जिनके बारे में ये अभी मुझे सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। इनको अभी भी ऐसा फील आ रहा है कि कोई तो है जो इनका इंतज़ार कर रहा है, कोई इंसान कंडीशनल प्यार करता है। और चाहे आप दोनों में पिछले आई मीन पास्ट में आप दोनों में कुछ लड़ाई झगड़े हो गए होंगे या फिर किसी भी तरह का अगर आर्ग्यूमेंट्स हुआ होगा, तो यहाँ पर ये जो है बहुत रिग्रेट की फीलिंग में मुझे नज़र आ रहे हैं। और ऐसा लगता है कि अपने जो पास्ट बैगेजेस हैं वो सारे बैगेजेस को उतारना चाहते हैं। आप में से कई लोगों के पार्टनर ऐसे हैं जो THIRDPARTY के पास चले गए थे, लेकिन अब इनको बहुत रिग्रेट है और ये वापसी की तैयारी में है गाइज। ये रिलेशनशिप जो है बहुत ज़्यादा मुझे चलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। अपेरेंटली मुझे यहाँ पर ऐसा भी फील मिलता है कि ये जिस भी इंसान के साथ है यहाँ पर इनको ऐसा फील मिलता है, इनको ऐसी सोच आ रही है कि उस इंसान ने इनको THIRDPARTY में डाला है और उनकी ज़िंदगी में आपके पार्टनर के अलावा भी कई लोग हैं आ, जिनका इनको शायद पता चल चुका है और नहीं चला है तो बहुत जल्दी चलने वाला है। और इन सारी चीज़ों को लेकर इन दोनों के बीच में यहाँ पर आपसी थोड़े से आर्ग्यूमेंट्स भी होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर गाइज ऐसा भी फील मिलता है कि आपके जो पार्टनर हैं उन्होंने काफ़ी चैलेंजेस यहाँ पर देखे हैं इस रिलेशनशिप में जहाँ पर भी ये गए हैं। थोड़ी मुझे यहाँ पर पेंटिकल्स की भी इनको प्रॉब्लम होती हुई दिखाई देती है। ऐसा लग रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं इनको यहाँ पर कुछ फाइनेंशियल क्रंचेस हो रहे हैं, जिस फाइनेंशियल क्रंच से ये जो है कोप अप करने की कोशिश करते हुए यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं।
Alright, okay. So guys, यहाँ पर देखिए बहुत कुछ ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है जिसके चलते आपके पार्टनर जो है रीसेंट पास्ट में बहुत ज़्यादा स्टक एनर्जी में थे, लेकिन रिसेंटली ये जो है आपके पार्टनर थोड़ा अपने आप को फ्री महसूस कर रहे हैं और अपने ही जो ख्यालात हैं उनसे थोड़ा निकल कर बाहर आते हुए दिखाई देते हैं, ऐसा यहाँ पर फील मिलता है। प्लस यहाँ पर गाइज जैसे कि मैंने आपको बताया with this eight of pentacles, यहाँ पर ऐसा तो लगता है कि आपके जो पार्टनर हैं वो आ, कुछ फाइनेंशियल क्रंच से गुजर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसा भी महसूस होता है कि ये जो है बहुत ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं और चीज़ों को प्लान कर रहे हैं, अपने अंदर चेंजेस लेकर आने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ा खुद पर काम कर रहे हैं। इनको ऐसा फील आ रहा है दिल में कि इनको थोड़ा डेडिकेशन और थोड़ा कमिटमेंट देने की ज़रूरत है इस रिलेशनशिप में, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये जो है आपको महसूस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि इस रिलेशनशिप में इनको आगे बढ़ना चाहिए और बहुत नाइसली इनको आगे बढ़ना चाहिए, इस तरह के ख्यालात इनके दिमाग में आ रहे हैं और ये चीज़ों को आगे बढ़ाने के बारे में भी सोच रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि इन्होंने आपके साथ टाइम स्पेंड नहीं किया है, इनको आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए, इनको आपकी बातों को समझना चाहिए, इनको अपनी बातों को भी समझाना चाहिए। और आप लोगों में से कई लोगों के पार्टनर गाइज ऐसे हैं जिन्होंने आपको बिना कोई क्लोजर दिए चले गए थे, तो अब इनको लग रहा है कि इनको वापस आपके पास आना चाहिए। इनको कुछ आपको क्लोजर इन्होंने नहीं दिया था तो आपको बताना चाहते हैं कि क्यों इन्होंने आपके साथ ऐसा किया और ओपन एंडेड इन्होंने ये सब क्यों छोड़ दिया था। यहाँ पर गाइस मुझे आप में से कई लोगों के लिए ऐसा भी लग रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं इन्होंने ये चीज़ ओपन एंडेड आपके साथ जो रिलेशन है उसको ओपन एंडेड इसलिए छोड़ दिया था क्योंकि कहीं पर इनके दिल में होप था और इनको ऐसा लग रहा है कि वो जो इनका डिसीजन था वो एकदम सही था, क्योंकि अगर ये आपको क्लोजर दे देते तो ये वापस आपके पास आ नहीं पाते और इसीलिए इन्होंने इस रिलेशनशिप को जो है एक ओपन एंड देकर छोड़ दिया था। यहाँ पर गाइस थोड़े से ही मुझे परेशान ज़रूर दिखाई दे रहे हैं क्योंकि इन चीज़ों से निकल कर बाहर आ रहे हैं। चैलेंजेस हैं इनके ज़िंदगी में जिसको थोड़ा फेस करते हुए ये मुझे दिखाई दे रहे हैं। बहुत बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं जिस भी सिचुएशन में ये फ़िलहाल हैं, लेकिन थोड़ा सा इनको यहाँ पर प्रॉब्लम्स होते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं गाइस। लेकिन इतने प्रॉब्लम्स के बावजूद भी ये जो है हिम्मत नहीं हार रहे हैं और कैसे भी करके बैलेंस बनाकर ये जो है वापस से आपके पास आना चाहते हैं। यहाँ पर ऐसा कंप्लीट फील मिलता है।
इसके अलावा गाइज़ यहाँ पर देखिए इनको ऐसा फील हो रहा है कि जहाँ पर जिस भी रिलेशनशिप में या जिस भी सिचुएशन में ये हैं, अपने आप को बिल्कुल भी सिक्योर महसूस नहीं कर पा रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि बहुत ही इनसिक्योरिटी की इनको यहाँ पर फीलिंग आ रही है, ऐसा इनको लग रहा है, खुश नहीं लग रहे हैं बिल्कुल भी। इनको ऐसा लग रहा है कि आ, ये जिस भी आ, ये अगर ऑलरेडी मैरिड भी हैं या ये किसी के साथ एंगेजमेंट कर चुके हैं या किसी के साथ बहुत जिंगल मिंगल होकर आपको छोड़कर गए हैं, तो इनको यहाँ पर ऐसा फील आ रहा है कि ये जिस भी इंसान के साथ हैं वो बहुत ज़्यादा मैनिपुलेटिव इंसान है, बहुत ज़्यादा ये जो है इनको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। इन दोनों के बीच में कुछ भी छोटा इशू होता है तो वो उस इशू को बड़ा बना देते हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही हैं, थोड़ा सा इम्पेशेंट हो रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि जहाँ जिस जगह, जिस सिचुएशन, जिन लोगों के बीच में है, थोड़े से इररिस्पॉन्सिबल हैं, थोड़ा अनरिलायबल हैं, थोड़ा अनस्टेबिलिटी की इनको फीलिंग आ रही है। प्लस इनको ये भी फीलिंग आ रही है, बहुत ज़्यादा इनको रिग्रेट हो रहा है, इनको ऐसा लग रहा है, दिल ही दिल में फील कर रहे हैं कि ये आपके साथ डिसलॉयल थे, आपके साथ इन्होंने चीटिंग किया और जो इन्होंने चीटिंग आपके साथ किया, इनको ऐसा लग रहा है कहीं तो दिल में कि जो इन्होंने आपके साथ किया, समय का चक्र घूम के वहीं पर आ गया और किसी और ने इनके साथ किया, किसी और ने इनको चीट किया है, किसी और ने इनके साथ डिसलॉयल्टी दिखाई है, कोई और है जो इनकी ज़िंदगी में जिसको ये अब रिलाई नहीं कर सकते हैं। इनको ऐसा लगता है कि बहुत एंगेजमेंट करने की कोशिश करते हैं लेकिन सामने वाला जो है इनको बिल्कुल भी सही तरह से इनके साथ एंगेज नहीं होता है। यहाँ पर इनको बहुत ज़्यादा अनफेथफुलनेस की फीलिंग आ रही है किसी और से जिनके साथ ये अभी हैं या जिस सिचुएशन में ये हैं। और ये बहुत सारी जो पुरानी चीज़ें हैं मुझे यहाँ पर ये सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि ये यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि जो इन्होंने जैसा जैसा किया स्टेप बाय स्टेप वैसा वैसा सब कुछ इनके साथ हो रहा है स्टेप बाय स्टेप। और बहुत ज़्यादा ऐसा फील कर रहे हैं कि ये जिस भी सिचुएशन में है, जिस भी इंसान के साथ है, वो बहुत ज़्यादा कोल्ड हार्टेड है, बहुत रूथलेस हैं और इनको बहुत कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं और इनको ऐसा फील आ रहा है, बीइंग यूज्ड वाला इनको जो है फील आ रहा है। इनको ऐसा लग रहा है कि इनको यूज़ किया जा रहा है, अपने आप को बहुत यूज्ड महसूस कर रहे हैं। प्लस इनको यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि बिल्कुल भी जनरोसिटी के साथ में इनको जो है ट्रीटमेंट नहीं दिया जा रहा है, ऐसी इनको यहाँ पर फीलिंग आ रही है। ओके, ऑल राइट, सो गाइज, यहाँ पर देखिए और भी कुछ है जो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहती हूँ कि और यहाँ पर आपके जो PARTNER हैं वो क्या फील कर रहे हैं, कैसा इनको महसूस हो रहा है। सो, यहाँ पर गाइज, अगर मैं इस पूरी ओवरऑल रीडिंग की बात करती हूँ तो यहाँ पर इनको ऐसा फील मिल रहा है कि खुद में एक फेलियर की फीलिंग महसूस कर रहे हैं ये। इनको ऐसा लग रहा है कि प्यार रिलेशनशिप में इनको जो है एक फेलियर खुद को महसूस कर रहे हैं। ऐसा लग रहा है इनको कि एक फेलियर इंसान है ये, जिनकी ज़िंदगी में जो है प्यार रह नहीं सका और ये प्यार को हैंडल नहीं कर पाए। इनको ऐसी फीलिंग आ रही है। इनको ऐसा लग रहा है कि ये जिस भी रिलेशनशिप में फ़िलहाल हैं या जिस भी सिचुएशन में इनको ऐसा लगा लग रहा है कि ये सिर्फ आउट ऑफ इन्फैचुएशन ये इस रिलेशनशिप में आ गए या एक अट्रैक्शन था जो टाइम बीइंग था और अब वो ख़त्म हो चुका है और इमोशंस के नाम पर यहाँ इस सिचुएशन में, इस रिलेशन में कुछ भी नहीं बचा है। इस तरह का इनको यहाँ पर फील आ रहा है। ये किसी ऐसे इंसान को मुझे यहाँ पर मिस करते हुए दिखाई दे रहे हैं जो इंसान के साथ में ये एक, एक इमोशनल बॉन्डिंग फील करते हैं, एक अपनापन महसूस करते हैं। इनको ऐसा लगता है कि चाहे कुछ भी हो, चाहे किसी भी तरह से ये उस इंसान के साथ पेश आएँ, लेकिन जब भी ये उस इंसान के पास वापस लौटेंगे तो वहाँ से इनको बदले में सिर्फ प्यार और केयर ही मिलेगा। इस तरह की फीलिंग्स यहाँ पर हैं। सो गाइज़, um, uh, यही थी आपकी छोटी सी प्यारी सी रीडिंग। अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो please do like, subscribe and share. और मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक के लिए bye bye and take good care of yourself.